Hello students, welcome back to my channel. Residential status, ये चैप्टर हमने प्रीवियस वीडियो में ऑलरेडी स्टार्ट कर दिया था। कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स मैं आपको ऑलरेडी सिखा चुका हूं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आपको आई बटन पे मिल जाएगा। इस वीडियो में हम लोग कुछ और नए टर्म्स सीखने वाले हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला जो इंपॉर्टेंट टर्म मैं आज आपको सिखाने वाला हूं है रेसिडेंट। रेसिडेंट का शॉर्ट फॉर्म है आर। दूसरा जो टर्म है रेसिडेंट एंड ऑर्डिनरीली रेसिडेंट, इसे हम लोग शॉर्ट में बोलते हैं आर ओ आर। तीसरा जो टर्म है वो है resident but not ordinarily resident, जिसे हम लोग कहते हैं शॉर्ट में R N O R. And last वाला है आपका नॉन रेसिडेंट, इसे हम लोग शॉर्ट में कहते हैं एन आर। तो अब ये सारे टर्म्स क्या होते हैं या मैं आपको बता देता हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आप जो सब्जेक्ट कर रहे हैं उसका नाम क्या है, D T. D T is direct tax. Direct tax के अंदर आप कौन सा टैक्स सीख रहे हैं? Income tax. अब इनकम टैक्स कब लगता है? जब आप इनकम कमाते हैं। तो एक एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल मिस्टर ए, इन्होंने 10 लाख रुपया इनकम कमाया। अब इस 10 लाख के ऊपर वो इनकम टैक्स भरना चाहते हैं। वो गवर्नमेंट के पास गए टैक्स भरने के लिए, बट गवर्नमेंट ने उनसे पूछा कि आप ये बताइए कि आपका रेसिडेंशियल स्टेटस क्या है, आप रेसिडेंट है या नॉन रेसिडेंट है। जी हाँ, कानून की नज़र में हर इंसान, जिसे हम पर्सन बोलते हैं, पर्सन या तो क्या होगा रेसिडेंट या तो क्या होगा नॉन रेसिडेंट। मैं शॉर्ट में एनआर लिख देता हूं, ठीक है। रेसिडेंट होगा या नॉन रेसिडेंट होगा। अब सवाल ये उठता है कि आपको कैसे पता चलेगा कि आप रेसिडेंट हो या नॉन रेसिडेंट हो। उसके लिए गवर्नमेंट ने बेसिक कंडीशंस दी है। बेसिक कंडीशन, अगर तो आप ये बेसिक कंडीशन फुलफिल कर जाते हो, ठीक है, तो आप क्या बन जाओगे, रेसिडेंट। और अगर आप ये बेसिक कंडीशन सेटिस्फाई नहीं करते हो तो आप क्या बन जाओगे, नॉन रेसिडेंट। अब वो बेसिक कंडीशन क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूं। बेसिक कंडीशन वन मैं आपको सिखा सकता हूं because वो ज़्यादा ईजी है। 182 डेज, अगर आप इंडिया में 182 डेज से ज़्यादा रहते हो तो आप रेसिडेंट हो। अगर आप इंडिया में 182 डेज से कम रहते हो तो आप क्या माने जाओगे, नॉन रेसिडेंट। अब आप सोच रहे होंगे कि ये रेसिडेंट एंड नॉन रेसिडेंट पे इतना फोकस क्यों किया जा रहा है। अगर तो आप रेसिडेंट बनते हो तो आपकी वर्ल्ड इनकम पे टैक्स लगेगा, एंड अगर आप नॉन रेसिडेंट हो तो आपकी सिर्फ और सिर्फ इंडियन इनकम पे टैक्स लगेगा, ठीक है। ये डिफरेंस है रेसिडेंट एंड नॉन रेसिडेंट में। तो जब ही, जब कभी आप टैक्स भरने जाओगे, सपोज जैसे आपको टैक्स भरना है, तो टैक्स भरने से पहले आपको ये पता लगाना पड़ेगा कि आपका रेसिडेंशियल स्टेटस क्या है, आप रेसिडेंट है या नॉन रेसिडेंट है। क्यों? Because अगर आप रेसिडेंट हो तो आपकी वर्ल्ड इनकम पे टैक्स आएगा, एंड अगर आप नॉन रेसिडेंट हो तो आपकी इंडियन इनकम पे टैक्स लगेगा। पता कैसे चलेगा कि आप रेसिडेंट हो या नॉन रेसिडेंट हो? उसके लिए गवर्नमेंट ने दिया है बेसिक कंडीशन। बेसिक कंडीशन के हिसाब से, बेसिक कंडीशन वन के हिसाब से अगर तो आप इंडिया में 182 डेज से ज्यादा रहते हो तो क्या बन जाओगे, रेसिडेंट। और अगर आप इंडिया में 182 डेज से कम रहते हो तो क्या बन जाओगे, नॉन रेसिडेंट। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको एग्जाम्पल के लिए बताऊं कि मैं इंडिया में सपोज 170 दिन रहा, तो अब बेसिक कंडीशन के हिसाब से मैं क्या बन जाऊंगा, नॉन रेसिडेंट। अगर सपोज मैं आपको बताता हूं कि मैं इंडिया में 192 डेज रहा, तो आप मुझे क्या बोलोगे, मैं क्या बन जाऊंगा, रेसिडेंट, ठीक है। अब बेसिक कंडीशन वन मैंने आपको बताया, बेसिक कंडीशन दो है, दो में से पहला वाला ईजी था इसलिए वो मैंने आपको बता दिया एग्जाम्पल के लिए, ठीक है। ओके, अब आगे बढ़ते हैं।
अगर तो आपको गवर्नमेंट ने पूछा कि आप रेसिडेंट है या नॉन रेसिडेंट, आपने कहा नॉन रेसिडेंट, तो सवाल वहीं पे खत्म हो जाता है, गवर्नमेंट आपको आगे कुछ नहीं पूछेगा। बट अगर आपने गवर्नमेंट को ये बोला कि आप रेसिडेंट हो तो गवर्नमेंट आपको फिर दो सवाल पूछेगा। पूछेगा कि आप ऑर्डिनरीली रेसिडेंट हो या नॉट ऑर्डिनरीली रेसिडेंट हो। अब आप बोलेंगे सर ये कैसे पता चलेगा कि मैं ओ आर हूँ या एन ओ आर हूँ? O R stand for ordinarily resident, not ordinarily resident N O R के लिए, ठीक है। तो आप ये सोच रहे होंगे कि मुझे ये कैसे पता चलेगा, ये तो पता चलेगा कि मैं रेसिडेंट हूँ बेसिक कंडीशन की मदद से। अब ये कैसे पता चले कि हम लोग ओ आर है या एन ओ आर है, उसके लिए गवर्नमेंट ने दिया है एडिशनल कंडीशन। अगर तो आप ये एडिशनल कंडीशन को सेटिस्फाई कर जाते हो, एडिशनल कंडीशन गवर्नमेंट ने दिया है, अगर तो आप एडिशनल कंडीशन को सेटिस्फाई कर जाते हो तो आप क्या बन जाओगे, ओ आर। और अगर आप इस एडिशनल कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं करते हो तो क्या बन जाओगे, एन ओ आर, ठीक है। तो रेसिडेंट एंड नॉन रेसिडेंट कैसे पता चलता है, बेसिक कंडीशन के हिसाब से। और अगर आप रेसिडेंट हो तो दो सवाल और आते हैं कि आप ऑर्डिनरीली रेसिडेंट है या नॉट ऑर्डिनरीली रेसिडेंट है। अगर तो आपने एडिशनल कंडीशन को सेटिस्फाई कर दिया तो आप क्या बन जाएंगे, ऑर्डिनरीली रेसिडेंट। और अगर आपने एडिशनल कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं किया तो आप क्या बन जाएंगे, नॉट ऑर्डिनरीली रेसिडेंट, ठीक है। अब बात यह आती है कि एडिशनल कंडीशन क्या है, बट एडिशनल कंडीशन बताने से पहले मुझे आपको बेसिक कंडीशन बताना पड़ेगा। तो मैं आपको बेसिक कंडीशन का एग्जाम्पल दे देता हूं। ये रहा बेसिक कंडीशन, मैंने आपको वन बताया लेकिन टू नहीं बताया। बेसिक कंडीशन दो है। गवर्नमेंट ने गवर्नमेंट ने दो बेसिक कंडीशन बनाए। पहला बेसिक कंडीशन तो बहुत ईजी है, stay of 182 days और more in India in previous year. Previous year का मतलब क्या होता है ये मैं आपको ऑलरेडी प्रीवियस वीडियो में बता चुका हूं, अगर आपने नहीं देखा है तो वीडियो आपको आई बटन पे मिल जाएगा। तो इस कंडीशन के हिसाब से अगर आप इंडिया में 182 डेज से ज्यादा रहते हो तो आप क्या बन जाओगे, रेसिडेंट। और अगर आप इंडिया में 182 डेज से कम रहते हो तो अपने आप क्या बन जाओगे, नॉन रेसिडेंट, ठीक है। अब ये कंडीशन तो हो गया बेसिक कंडीशन वन। अब है ना, जैसे ये रूल देखिए 182 डेज का, तो सबको ये रूल पता चल गया कि हाँ अगर इंडिया में 182 डेज से ज़्यादा रहते हैं तो रेसिडेंट बन जाते हैं। तो वो लोग क्या करते थे, 170 दिन, 160 दिन ऐसे रह के चले जाते थे। जैसे 160 डेज रह के चले गए तो भी वो क्या बन जाएंगे, अपने आप नॉन रेसिडेंट बन जाएंगे। तो गवर्नमेंट ने इस लूप होल को कवर करने के लिए एक और एक कंडीशन बनाया। इस कंडीशन के हिसाब से क्या बोला गया इस कंडीशन में, ये कंडीशन दो है, देखो बीच में क्या है, and stay of 60 days और more in India in previous year and stay of 365 days और more in India in previous year. इसका मतलब ये दोनों कंडीशन क्या होना चाहिए, दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड होना चाहिए। अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड हुआ तो ही आप क्या माने जाओगे, रेसिडेंट, ठीक है। अगर दोनों में से एक भी नहीं होता तो आप अपने आप क्या बन जाओगे, नॉन रेसिडेंट। अब सवाल ये उठता है कि आप सेकंड कंडीशन की ओर कब जाओगे। देखो गवर्नमेंट ने आपको ट्रैप करने के लिए एक जाल बचाया था 182 डेज का। सपोज अगर आप इसको डॉज करके आगे चले जाते हो, जैसे फॉर एग्जांपल आपने 160 डेज रहे या 150 डेज रहे, तो गवर्नमेंट ने और जाल बनाए हैं दो छोटे छोटे। देखो ये बेसिक कंडीशन वन और टू, टू की तरफ हम कब बढ़ते हैं? अगर फर्स्ट कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हुआ तो ही हम लोग सेकंड कंडीशन पे जाते हैं, ठीक है। अगर फर्स्ट कंडीशन में ही आंसर आपको मिल गया, जैसे फॉर एग्जांपल हमने सम किया, सम में आंसर आ रहा है, डेज दिया है हमको 192 डेज। अब 192 डेज के हिसाब से फर्स्ट कंडीशन तो सेटिस्फाई हो गया, तो हमको ऐसे सिचुएशन में सेकंड कंडीशन चेक करने की जरूरत नहीं है। अगर हमको ऐसा कोई डेज दिया है 162 डेज, तो अब इसके हिसाब से यहां पर क्या हो जाएगा, नॉट सेटिस्फाइड. तो फर्स्ट कंडीशन तो सेटिस्फाई नहीं हो रहा है, तो डरने की जरूरत नहीं है। बेसिक कंडीशन और एक है, बट इसमें ये दोनों कंडीशन लगा के चेक करना पड़ेगा कि सेटिस्फाई हो रहा है या नहीं, ठीक है। तो आपको ये बेसिक कंडीशन का कंसेप्ट समझ में आ गया है। देखिए बेसिक कंसेप्ट को समझने के लिए एक एग्जाम्पल करना पड़ेगा जो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करने वाले हैं, बट मैं चाहता हूं कि आप पहले कंडीशंस को याद कर ले, because exam में आपको कंडीशन लिखना है एज इट इज जैसा दिया है। तो मुझे बताइए बेसिक कंडीशन वन क्या है। बेसिक कंडीशन वन है stay of 182 days और more in India in previous year. Previous year क्या होता है मैं आपको फिर से बता दूं शॉर्ट में, जिस साल हम लोग इनकम कमाते हैं ना उस साल को प्रीवियस ईयर कहते हैं, ठीक है। एंड दूसरा जो दो कंडीशन है वो कंडीशन क्या है, stay of 60 days or more in India in previous year and stay of 365 days or more in India in last four previous year. इसका कैलकुलेशन कैसे करना है वो मैं आपको एग्जांपल में बता दूंगा। फिलहाल इस वीडियो में आपका ये इंटेंशन होना चाहिए कि बेसिक कंडीशन क्या है वो आपको पता चल जाए और आप उसको याद कर सको, ठीक है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, मैं आपको एडिशनल कंडीशन भी बता दूं। देखिए ये रहा एडिशनल कंडीशन। मुझे बताइए एडिशनल कंडीशन किसको चेक करने के लिए किया जाता है, कि आप ओ आर हो या एन ओ आर हो, ठीक है। तो O R N O R check करने के लिए हम लोग कौन सा कंडीशन को चेक करते हैं, एडिशनल कंडीशन। ये दोनों कंडीशन अगर सेटिस्फाई हो गया, अगर ये दोनों कंडीशन हमने सेटिस्फाई कर दिया तो हम लोग क्या बन जाते हैं, ओ आर। और अगर दोनों में से एक कंडीशन भी नहीं कर पाए या दोनों ही कंडीशन नहीं कर पाए तो अपने आप क्या बन जाएंगे, एन ओ आर। अब ये कंडीशन क्या है, एडिशनल कंडीशन वन क्या है, resident in two out of last ten previous year and stay of 765 days और more in India in last seven previous year. इसको भी हम लोग कैसे फाइंड करेंगे, जब हम लोग एग्जाम्पल करेंगे तो आप समझ जाओगे। फिलहाल आपका इंटेंशन क्या होना चाहिए कि बेसिक कंडीशन याद करो, एडिशनल कंडीशन याद करो। तो इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ यही बताना चाहता था कि एक resident and ordinarily resident, resident and not ordinarily resident और नॉन रेसिडेंट, इनको हम लोग किस तरीके से फाइंड करते हैं। सब कुछ डिपेंडेंट है basic condition and additional condition के ऊपर। तो आपका काम क्या है नेक्स्ट वीडियो में आने से पहले कि आप बेसिक कंडीशन को याद कर ले, एडिशनल कंडीशन को याद कर ले, इसे कैलकुलेट किस तरीके से करना है, किस तरीके से सॉल्व करना है, वो हम लोग एग्जाम्पल के साथ सीखेंगे नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो में नहीं। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आपको पता है क्या करना है, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो।